हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? प्राउड इंडिया के ब्लॉग में आपका स्वागत है। आज मौसम बहुत ही अच्छा था तो हम भी निकल पड़े ड्राइविंग करने के लिए और सोच सोचा कि क्यों ना आज आपको अपने शहर से मिलवाया जाए। तो चलिए मिलिए मेरे शहर से और इस शहर का नाम है नाशिक शहर। तो दोस्तों, अगर आप मेरे साथ नाशिक घूमना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको नाशिक से परिचित होना पड़ेगा। नाशिक गोदावरी नदी के तट पर स्थित एक छोटा सा शहर है। यह शहर एक महत्वपूर्ण हिंदू तीर्थ स्थल है, क्योंकि कुंभ मेला यहाँ अपना केंद्र पाता है। आप साल के किसी भी समय इस शहर की यात्रा कर सकते हैं, क्योंकि मौसम बहुत सुहावना होता है। यह उन कुछ शहरों में से एक है जहाँ लोग मानसून में भी सुरक्षित रूप से ट्रैकिंग कर सकते हैं। नाशिक घूमने के लिए बड़ी संख्या में यहाँ पर लोग आते हैं। नाशिक आने के लिए बहुत से मार्ग हैं। सबसे पहले अगर आप ट्रेन से आना पसंद करते हैं तो Nashik road railway station Nashik के मुख्य रेलवे स्टेशन में से एक है और शहर और इसके आसपास के क्षेत्रों में कार्य करता है। यह भारत के सबसे पुराने और व्यस्त रेलवे स्टेशनों में से एक है। और यदि आप हवाई मार्ग से नाशिक पहुंचना चाहते हैं तो आप नाशिक अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर जा सकते हैं, जिसे पहले ओझर हवाई अड्डे के नाम से जाना जाता था। यह हवाई अड्डा नाशिक शहर से 20 किलोमीटर उत्तर पूर्व में स्थित है। दोस्तों, अगर आप मुंबई में रहते हैं तो आप कार से नाशिक पहुंच सकते हैं। मुंबई से एन एच वन होते हुए नाशिक पहुंचने में आपको लगभग तीन घंटे तीस मिनट का समय लगेगा। तो दोस्तों, अगर आपने नाशिक में घूमने का मन बना लिया है तो यहाँ आने से पहले आपको यहाँ के इतिहास के बारे में जरूर पता होना चाहिए। तो चलिए मैं जल्दी से आपको नाशिक शहर के इतिहास के बारे में बता दूं। इस शहर का इतिहास काफी पुराना है। इस शहर का नाम उस घटना से लिया गया है जब भगवान राम के भाई लक्ष्मण ने रावण की बहन शूर्पणखा का नाक काट दिया था। बताया जाता है कि भगवान राम, देवी सीता और भगवान लक्ष्मण के साथ चौदह साल का वनवास पंचवटी में काट रहे थे, जिसकी वजह से यह शहर काफी प्रसिद्ध था। नाशिक शहर में हर बारह साल में कुंभ का मेला भी लगता है, जिसमें करोड़ों भक्त भाग लेते हैं। आत्मशुद्धि के लिए कुंभ मेला एक बहुत बड़े स्तर पर आयोजित किया जाता है। बता दें कि ऐतिहासिक रूप से सोलहवीं शताब्दी में नासिक पर मुगल साम्राज्य द्वारा शासन किया गया था और बाद में 1818 तक शक्तिशाली मराठों ने इसे संभाला था। भारतीय स्वतंत्रता के कुछ महत्वपूर्ण स्वतंत्रता सेनानी वीर सावरकर और अनंत लक्ष्मण खड़े नासिक के ही थे। तो ये था नासिक का इतिहास।
तो फ्रेंड्स, नासिक से ही 36 किलोमीटर की दूरी पर स्थित त्र्यंबकेश्वर मंदिर भगवान शिव को समर्पित है। इस मंदिर का निर्माण पेशवा बालाजी बाजीराव द्वारा करवाया गया था। इसमें एक दर्जन ज्योतिर्लिंग है। यह मंदिर यहाँ आने वाले पर्यटकों और तीर्थ यात्रियों दोनों के लिए बेहद खास है। त्र्यंबकेश्वर मंदिर परिसर में स्थित पवित्र तालाब या कुंड कहिए, कुशावर्त को गोदावरी नदी का उद्गम स्थल कहा जाता है। यह मंदिर अपनी वास्तुकला में समृद्ध है और अपनी आकर्षक मूर्तियों के लिए जाना जाता है। ये बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक ज्योतिर्लिंग है। तो यहाँ आइए नासिक में और ज्योतिर्लिंग के भी दर्शन जरूर कीजिएगा। अगर आप नासिक आते हैं तो आपको यहाँ पर पांडवलेनी गुफाएं भी जरूर देखनी चाहिए। पांडवलेनी गुफाएं पहली शताब्दी ईसा पूर्व और तीसवीं सदी शताब्दी के बीच नक्काशीदार 24 गुफाओं का एक समूह है। पांडवलेनी गुफाएं नासिक में स्थित 24 गुफाओं की मंडली है जो वास्तुकला प्रेमी को बेहद आकर्षित करती है। ये गुफाएं बेहद प्राचीन हैं जिनका निर्माण जैन राजाओं द्वारा किया गया था। यहाँ आने वाले यात्री जैन शिलालेख और कलाकृतियों के साथ भगवान बुद्ध की मूर्तियों को भी देख सकते हैं। यह क्षेत्र बेहद पवित्र स्थान है। पांडवलेनी गुफाएं नासिक में घूमने के लिए सबसे अच्छी जगहों में से एक जगह है। यहाँ से आप पूरे नासिक को भी देख सकते हैं। तो दोस्तों, नासिक में ऐसे बहुत सारे प्रसिद्ध स्थल हैं जिनकी जानकारी मैं आपको अगले ब्लॉग में दूंगी। मेरा ये ब्लॉग आपको कैसे लगा? अगर अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल के साथ बने रहिए। धन्यवाद।